नमस्कार दोस्तों, welcome to PK classes. दोस्तों आज मैं आपके लिए gear shaping, gear hobbing and gear shaving के बारे में बताने जा रहा हूं। तो दोस्तों गियर मैन्युफैक्चरिंग जो होती है, machine tool technology subject, diploma student, metal cutting and CNC BTech student है जो पढ़ते हैं, तो जिसमें हमारा gear shaping, gear hobbing and gear shaving महत्वपूर्ण चैप्टर है। तो आइए दोस्तों हम जानते हैं क्या है gear shaping, gear hobbing and gear shaving. तो दोस्तों यदि आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें एंड वीडियो को लाइक एंड शेयर करें, जिससे आने वाले न्यू वीडियो की जानकारी आप तक पहुंच सके। Gear shaving, gear shaping, तो फर्स्ट है आपका Gear Shaping. Gear Shaping क्या है? Gear Shaping एक मशीनिंग प्रोसेस है जिसका उपयोग हम गियर की टीथ बनाने में करते हैं। कोई भी गियर ब्लैंक है उसके ऊपर हम गियर टीथ काटते हैं मल्टी पॉइंट कटर की सहायता से, उसको हम क्या बोलते हैं, Gear Shaping. जैसे कि डायग्राम दिया हुआ है, डायग्राम में आपको दिख रहा है कि जो डायग्राम है इसमें हमारा एक वर्क पीस है जो कि हमारा गियर ब्लैंक है और एक हमारा है कटर, मल्टी पॉइंट कटर जो कि हमारा सेकंड है, जो कि रिसिप्रोकेटिंग मोशन है जो दिखाया गया है। तो दोनों ही हमारे वर्टिकल एक्सिस पे पैरेलल एक्सिस होती हैं, एक दूसरे के वर्टिकल एक्सिस पे माउंट होते हैं। एक साइड गियर ब्लैंक होता है और एक साइड हमारा कटर होता है। गियर ब्लैंक हमारा घूमता है और कटर को भी हम स्लोली घूम सकते, घुमाते हैं जब हम फीड देना होती है। जैसे हम फीड दे देते हैं इसके बाद हम इसको रोटेशन को स्टॉप करते हैं, बस हमारा ये रिसिप्रोकेट करता है। तो gear shaping is a machining process which used for creating teeth on a gear blank by multi point cutter. Multi point cutter की सहायता से कोई भी वर्कपीस के ऊपर, ब्लैंक के ऊपर हम गियर टीथ बनाने की जो प्रोसेस है उसको हम क्या कहते हैं, gear shaping. In this process gear blank is mounted on a vertical spindle. ये जो हमारी विधि है, प्रक्रिया है, इसमें जो हमारा गियर ब्लैंक है ये हमारा वर्टिकल स्पिंडल पे माउंट होता है और जो हमारा <clears throat> गियर ब्लैंक है ये हमारा किस पे, वर्टिकल स्पिंडल पे मशीन टेबल की माउंट होता है। एंड जो कटर होता है, कटर हमारा माउंट होता है सेकंड वर्टिकल रिसिप्रोकेटिंग स्पिंडल। जो हमारी सेकंड स्पिंडल होती है वर्टिकल रिसिप्रोकेटिंग, उस पे हमारा क्या है, मल्टी पॉइंट कटर माउंट होता है। The cutting take place. Cutting जो स्ट्रोक होता है, कटिंग जो एक्शन होता है, ये हमारा होता है या तो इसके डाउनवर्ड मूवमेंट में या इसके अपवर्ड मूवमेंट में। कोई एक ही मूवमेंट में हमारा कटिंग स्ट्रोक है जो कि अपवर्ड या डाउनवर्ड मूवमेंट में होगा। During cutting process, cutting process के दौरान the cutter is feed into the gear blank. जो हमारा कटर होता है वो हमारा फीड होता है किस पे, gear blank. Before each cutting stroke, प्रत्येक कटिंग स्ट्रोक के पहले हमारा क्या होता है, इसको हम क्या करते हैं, फीड करते हैं। मीन्स हमको कितने डेप्थ की टीथ कट करना है तो उसके लिए हमको क्या करना पड़ेगी, फीड करना पड़ेगा कटर के लिए अगेंस्ट द वर्क पीस, जितने डेप्थ की हमको फीड देना है। When a required depth is reached, जब हमारी जितनी डेप्थ की हमको जरूरत है उतना हमारे पहुँच जाते हैं, तो द इनवर्ड फीड स्टॉप। हम क्या करते हैं, जो इनवर्ड फीड होती है उसको हम क्या कर देते हैं, स्टॉप कर देते हैं, रोक देते हैं। इनवर्ड फीड को क्या कर दिया जाता है, रोक दिया जाता है। ठीक है, इसके बाद the gear is cut in one complete rotation of the blank. जो हमारा गियर ब्लैंक है इसके एक चक्कर में जब हमारा इसका वन कंप्लीट रोटेशन होगा तो हमारी टीथ्स हैं जो कि हमारी गियर की सारी इसकी पेरीफ्री या सरकमफेरेंस पे कट जाएँगी। The shaping is used for cutting straight and helical tooth gear. Shaping जो प्रोसेस होती है इसका उपयोग हम स्ट्रेट मीन्स स्पर गियर बनाना या हेलिकल, हेलिकल गियर की टीथ काटना, ये दोनों ही प्रकार की गियर टीथ हैं जो कि हम शेपिंग प्रोसेस से बना सकते हैं। तो ये हमारी शेपिंग प्रक्रिया थी। सेकंड है gear hobbing. Gear hobbing, gear hobbing जो है, gear hobbing, hobbing is the process of generating gear teeth by rotating cutter called a hob. जो होबिंग है ये भी हमारी किसकी कौन सी प्रोसेस है, मटेरियल रिमूवल प्रोसेस है, जिसमें हम किसको गियर टीथ को काटते हैं, किसकी सहायता से, रोटेटिंग मल्टी पॉइंट कटर, जिसको हम क्या कहते हैं, होब। एंड ये हमारा क्या कहलाता है, जो कटर है उसको हम क्या बोलते हैं, hob. In this process the gear blank is feed towards the rotating hub until the required depth is reach. ये जो प्रक्रिया है इसमें हम गियर ब्लैंक को फीड करते हैं किसके सापेक्ष, रोटेटिंग हब के सापेक्ष, अनटिल द रिक्वायर्ड, जब तक हमारी जितनी डेप्थ तक हमको काटना है पहुँच ना जाए उतना हम क्या करते हैं, इसको फीड करते हैं। The hob is feed across the face of the blank until all the teeth are completed. जो होब है इसको हम फीड करके रखते हैं और हमारा जो एक होब जो हमारा ब्लैंक है एंड जो होब है, ये दोनों रोटेट होते हैं और हमारे इसके ब्लैंक के जैसे कंप्लीट रोटेशन होता है तो इसकी सारी सरकमफेरेंस पे हम क्या करते हैं, टीथ के लिए बना लेते हैं। तो दोस्तों जो हमारी गियर होबिंग या Gear Shaping प्रोसेस है, ये मेटल रिमूवल प्रोसेस है। गियर फार्मिंग प्रोसेस होती है। तो कई प्रकार की प्रोसेस होती है, कास्टिंग भी होती है। कास्टिंग में हम एक्सट्रूडन से भी बना सकते हैं और रोलिंग से भी बना सकते हैं। कई डिफरेंट मेथड से हम है जो गियर के टीथ काट सकते हैं। लेकिन जो मटेरियल रिमूवल प्रोसेस होती है उसमें हमारी Gear Shaping हो गई, gear hobbing हो गई। तो gear hobbing as a milling machine होती है। Gear Shaping मतलब उसमें हमारी शेपर मशीन जैसा रिसिप्रोकेटिंग मोशन होता है, और जो gear hobbing है ये हमारी किस प्रकार की है, मिलिंग प्रोसेस जैसी है। जो मिलिंग मशीन होती है उसी प्रकार हमारी gear hobbing होती है। तो इसमें जो होब है, जो कटर है, उसको हम होब बोलते हैं, और ये जो प्रक्रिया होती है ये gear hobbing कहलाती है। In hobbing spur gear the hob teeth are set parallel to the axis of the rotation of the blank. जो होबिंग है इसमें स्पर गियर है जो द होब टीथ, इसकी जो टीथ्स हैं ये हम सेट करते हैं किसके पैरेलल, ब्लैंक के रोटेशन के पैरेलल हम क्या कर लेते हैं, इसको सेट कर लेते हैं। For helical teeth hobbing the axis of the hob is set over an angle to produce a proper helix. यदि हमको हेलिकल टीथ काटना है तो हम इसके लिए कुछ एंगल से सेट करेंगे गियर ब्लैंक के सापेक्ष। While worm gear are produce, जब हम बार्म गियर यदि होबिंग प्रोसेस से जनरेट करते हैं, होबिंग प्रोसेस से बनाते हैं, तो with the axis of the hob set right angles. तो इसमें हमारी जो एक्सिस होती है होब की, हम कैसे सेट करते हैं, राइट एंगल्स, जब हम बार्म गियर की टीथ काटते हैं किससे, होबिंग प्रक्रिया के द्वारा। जैसे कि आपका सेकंड डायग्राम दिया है, एक की वर्टिकल है, दूसरे की हॉरिजॉन्टल है, ये राइट एंगल है एक दूसरे के। तो हम अलग-अलग प्रकार की गियर्स मैन्युफैक्चर करने के लिए, गियर से टीथ बनाने के लिए हम इसकी एक्सिस को अलग-अलग एंगल पे या स्ट्रेट क्या करते हैं, सेट किया जाता है। तो हम इस तरह से गियर होबिंग के द्वारा भी हम गियर टीथ बनाते हैं। ओके, नेक्स्ट है गियर फिनिशिंग प्रोसेस। तो जो गियर हमारी फिनिशिंग प्रोसेस है, जो Gear Shaping है, सॉरी सेविंग, तो सेविंग हमारी क्या है, एक फिनिशिंग प्रक्रिया है। तो for the gears to operate efficiently, हमारे जो गियर्स हम बनाते हैं एफिशिएंटली ऑपरेट हो, प्रॉपर इनकी टीथ मैचिंग हो एक दूसरे से एंड इसकी सेटिस्फैक्टरी लाइफ हो, तो the tooth profile must be very accurate and tooth should be smooth and hard. तो उसके लिए हमारी जो टूथ, गियर टूथ जो हमने काटी है, गियर टीथ्स बनाई है टूथ्स, ये हमारी हार्ड और चिकनी होना चाहिए, स्मूथ होना चाहिए, जिसके कारण इसकी सर्विस अच्छी हो स्मूथली वर्किंग हो और इफिशिएंटली काम करे और अच्छे से एक दूसरे गियर से एंगेज हो या मैशिंग हो। तो the gear made by cold rolling process may not need further finishing. जो हमारे गियर कोल्ड रोलिंग प्रक्रिया के द्वारा बनाए जाते हैं उसमें हमको फिनिशिंग की आवश्यकता नहीं पड़ती है, उसमें फिनिशिंग है जो उसकी जरूरत नहीं होती है। If gear made by other process, यदि हम गियर को दूसरी प्रोसेस के द्वारा यदि मैन्युफैक्चर कर रहे हैं, दूसरी प्रोसेस के द्वारा बनाते हैं, तो दे रिक्वायर्ड फिनिशिंग। तो उसके लिए हमको क्या करना पड़ता है, टूथ काटने के बाद फिनिशिंग की आवश्यकता होती है और हमको फिनिशिंग करना पड़ती है। तो the gear finishing can be done, तो जो गियर फिनिशिंग प्रक्रिया है इसके लिए हमारी कंप्लीट करते हैं हम किससे, gear shaving, burnishing, grinding, lapping and honing. ये हमारी गियर फिनिशिंग प्रोसेस है, जिसमें यहाँ पे हम आपके लिए Gear shaving के बारे में बताने वाला हूँ। Gear shaving, Gear shaving ये हमारी Gear shaving प्रोसेस है। तो Gear shaving जो प्रक्रिया है, gear shaving, gear shaving is a gear finishing method and used for finishing gear tooth. जो हमारी Gear shaving है एक गियर फिनिशिंग विधि है, मेथड है, जिसका उपयोग हम गियर टीथ की फिनिशिंग करने के लिए उपयोग करते हैं। In this method hard gear is use to remove material from the gear tooth. तो इसमें जो हार्ड गियर होता है, जो जिसकी हार्डनेस ज्यादा होती है, हार्ड होता है, तो उसका उपयोग हम किसके लिए करते हैं, गियर टूथ से मटेरियल को रिमूव करने के लिए करते हैं। क्योंकि एक तो हमारा वर्क पीस होगा, जॉब होगा, जिसकी टीथ की हमको फिनिशिंग करना है, जिसकी टीथ की हमको क्या करना है, फिनिशिंग करना है, स्मॉल चिप फाइन पार्टिकल्स के फॉर्म में मटेरियल रिमूव करके इनको प्रॉपर प्रोफाइलिंग करना है, साइजिंग करना है, जो कि हमारी फिनिशिंग में होता है। तो इसमें हम <clears throat> क्या करते हैं कि जो हार्ड होता है वो हमारा क्या होता है, सेविंग टूल होता है, सेविंग कटर होता है। कि जैसे यहाँ पे दो आपके दिए हुए हैं तो ये हमारे सेविंग कटर्स हैं या सेविंग टूल हैं जो हमारे वर्क पीस से मटेरियल को रिमूव करते हैं। तो the cutter used for shaving rack type और रोटरी टाइप, जो हमारे कटर होता है जो सेविंग प्रक्रिया में उपयोग किया जाता है वो हमारा रैक टाइप का हो सकता है या हमारा पिनियन टाइप का हो सकता है, जैसा कि आपको डायग्राम में दिख रहा है कि ये हमारा है जो रोटरी टाइप का है। तो इन रोटरी सेविंग, ये जो कटर है रोटेटिंग कटर है, रोटरी सेविंग, तो in rotary shaving the gear and cutter are run in mesh. तो इसमें क्या होता है, जब हम फिनिशिंग करते हैं तो जो हमारा गियर टूथ है जिसकी हमको फिनिशिंग करना है और जो हमारा कटर है, ये क्या होते हैं, मैश होते हैं एक दूसरे से, इसकी टीथ इस तरह से मैश होती हैं।
तो mesh and sharp edge of the cutter, तो जो हमारा कटर है जो हार्ड है, इसकी जो नुकीली एज होती है, शार्प एज होती है कटर की, ये हमारी क्या करती है, रिमूव करती है वर्क पीस से या इसकी गियर टूथ से मटेरियल स्मॉल अमाउंट में, और हम इसको क्या कर लेते हैं, फिनिशिंग करके एक अच्छी प्रॉपर साइजिंग में गियर को, टूथ को बना लेते हैं, इसकी प्रोफाइलिंग कर लेते हैं। तो ये जो प्रक्रिया थी ये हमारी थी कौन सी, Gear shaving प्रक्रिया, जिसमें स्मॉल अमाउंट में मटेरियल्स को रिमूव करते हैं और हम प्रॉपर साइजिंग करके गियर की जो टूथ है उसकी फिनिशिंग कर लेते हैं। ओके दोस्तों, थैंक यू।